GLOBAL BHARAT NEWS पर एक बार फिर से लेकर हाजिर है प्रतापगढ जिले की दिन भर की बड़ी खबरें। खबरों की शुरुआत करें इससे पहले आप सभी से गुजारिश है कि यदि आपने अभी तक GLOBAL BHARAT NEWS को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही कर लें, जिससे आपको सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहें।
देर न करते हुए रुक करते हैं पहली बड़ी खबर। खबर Pratapgarh से है, जहां अफवाहों के चलते पृथ्वीगंज में आधे घंटे रोकी गई ट्रेन। जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक ने किया Pratapgarh के रेलवे स्टेशन का निरीक्षण। बता दें कि पड़ोसी जनपद अमेठी रेलवे स्टेशन पर अग्निपथ योजना के खिलाफ बवाल की अफवाह पर वाराणसी से देहरादून जाने वाली जनता एक्सप्रेस को रेलवे प्रशासन ने शुक्रवार दोपहर पृथ्वीगंज स्टेशन पर आधे घंटे तक रोक दिया। इसके बाद रेलवे के साथ स्थानीय प्रशासन भी सक्रिय हो गया। हालांकि आधे घंटे बाद ट्रेन को आगे के लिए रवाना कर दिया गया, लेकिन उसके आगे मालगाड़ी रवाना की गई। गौरतलब है कि सेना भर्ती की अग्निपथ योजना को लेकर पूरे प्रदेश में हो रहे विरोध के मद्देनजर प्रशासनिक अमला पहले से अलर्ट है। जिलाधिकारी नितिन बंसल और पुलिस अधीक्षक सतपाल अंतिल भारी पुलिस बल के साथ शुक्रवार सुबह से ही शहर के संवेदनशील इलाकों का भ्रमण करते रहे। दिन में सवा बारह बजे के करीब रेलवे प्रशासन को सूचना मिली कि अमेठी रेलवे स्टेशन पर कुछ अराजक तत्व विरोधी प्रदर्शन कर रहे हैं। ऐसे में सतर्कता बरतते हुए वाराणसी से देहरादून जा रही जनता एक्सप्रेस को पृथ्वीगंज रेलवे स्टेशन पर रोक दिया गया और सूचना स्थानीय प्रशासन को दी गई। कुछ ही देर में डीएम और एसपी फोर्स के साथ स्टेशन पहुंच गए। डीएम एसपी ने स्टेशन अधीक्षक मोहम्मद शमीम और आरपीएफ इंस्पेक्टर सीपी मिश्रा से बात की। करीब आधे घंटे तक रेलवे अफसर स्टेशन पर रहे, वहां रुके और विरोध प्रदर्शन का इनपुट जुटाते रहे। आधे घंटे बाद जनता एक्सप्रेस को आगे के लिए रवाना किया गया, लेकिन उसके आगे मालगाड़ी रवाना की गई। इसके बाद अफसरों का काफिला जेल रोड स्थित जामा मस्जिद की ओर चला गया। बढ़ते आगे रुख करते हैं अगली बड़ी खबर। खबर Pratapgarh से है, जहां जुमे की नमाज को सकुशल संपन्न कराने के लिए Pratapgarh पुलिस रही अलर्ट, जगह जगह ड्रोन कैमरे से की गई निगरानी। बता दें कि इसकी जानकारी देते हुए Pratapgarh के पुलिस अधीक्षक ने बताया कि जिले के सभी सत्रह थानों में पुलिस प्रशासन शुक्रवार की नमाज को अदा कराने के लिए अलर्ट मोड पर रही। जगह जगह ड्रोन कैमरे की निगरानी की गई, तो वहीं पुलिस भी चप्पे चप्पे पर मौजूद रही और नमाजियों को कोई दिक्कत ना हो इसके लिए लगातार उनके संपर्क में थी। बता दें कि शहर के जामा मस्जिद से लेकर कुंडा, लालगंज समेत अन्य इलाकों में भी ड्रोन कैमरे से निगरानी रखी गई, जिससे कोई अराजकता न फैला पाए। गौरतलब है कि कुछ दिन पूर्व से ही लगातार चल रहे नुपुर शर्मा के बयान वाले विरोध के बाद पुलिस प्रशासन अलर्ट पर है और जुमे की नमाज को सकुशल अदा कराना पुलिस की प्राथमिकताओं में शुमार है, जिसका सपोर्ट मुस्लिम समुदाय के लोगों द्वारा भी लगातार किया जा रहा है। बढ़ते आगे रुक करते हैं अगली बड़ी खबर। खबर लालगंज इलाके से है, जहां कब्र से ग्यारह महीने बाद निकाला गया शव भेजा गया पोस्टमार्टम के लिए। बता दें कि मामला सांगीपुर कोतवाली इलाके के धारू शाहपुर गाँव का है, जहाँ गौरव उर्फ गोलू पुत्र राम अवतार पिछले वर्ष गांव के ही एक ठेकेदार की अगुवाई में अपने गांव के दो अन्य साथियों के साथ मुंबई गया था। वहां उसकी तबीयत खराब हो गई। बीमार हालत में वह घर आया और अगले ही दिन सत्रह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को उसकी मौत हो गई। परिजनों ने मृतक के शव को गांव में दफन कर दिया। मृतक की मां छबीला देवी की शिकायत पर पुलिस ने न्यायालय के आदेश पर ठेकेदार सहित गांव के अन्य लोगों के खिलाफ गैर इरादतन हत्या एवं दलित उत्पीड़न का मुकदमा दर्ज किया। शुक्रवार को लालगंज एसडीएम अरुण कुमार सिंह और सीओ
राम सूरज सोनकर तथा यशो जितेंद्र कुमार सिंह के साथ साथ सीएससी अधीक्षक डॉक्टर आनंद तिवारी की मौजूदगी में शव को जेसीबी बुलाकर निकलवाया गया और उसे पोस्टमार्टम के लिए ले जाया गया। इसकी जानकारी देते हुए प्रतापगढ़ के पुलिस अधीक्षक ने बताया कि 11 महीने पुराना यह मामला है और इस पूरे मामले की न्यायालय के आदेश पर एक बार फिर से जांच पड़ताल की जाएगी। जो भी दोषी होगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। बढ़ते आगे रुख करते हैं अगली बड़ी खबर। खबर कुंडा इलाके से है, जहां दुकान जा रहे आभूषण कारोबारी के साथ लूट का किया गया असफल प्रयास। इलाके के लोगों ने दी पुलिस को सूचना। मौके पर पहुंचे पुलिस के आला अधिकारी पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटे। यह मामला कुंडा कोतवाली इलाके के ग्यासपुर बाईपास का है, जहां बाबूगंज बाजार के सराफा व्यवसायी संजय कौशल नई बाजार व्यापार करने के लिए जा रहे थे, तभी अज्ञात बाइक सवार बदमाश पहुंचे और उन पर फायर झोंक दिया। हालांकि इस दौरान व्यापारी की जान बच गई, जिसके बाद आसपास के लोग जब दौड़े तो हमलावर फरार हो गए। वह लूट को अंजाम नहीं दे पाए और इसकी सूचना तत्काल पुलिस के आला अधिकारियों को दी गई। मौके पहुंचे पुलिस के आला अधिकारी पूरे मामले की छानबीन में जुट गए हैं। बता दें कि कुंडा इलाके में लगातार बदमाश पुलिस को चुनौती दे रहे हैं। दो दिन पूर्व ही चौसा में दिन दहाड़े गैस गोदाम इंचार्ज से बदमाशों ने लाखों रुपए की लूट की घटना को अंजाम दिया था। इसके बाद आज एक बार फिर से राहगीरों के साथ हुई लूट के असफल प्रयास की घटना पुलिस को कड़ी चुनौती दे रही है। हालांकि पुलिस के आला अधिकारियों का मानना है कि जल्द ही पूरे मामले का पटाक्षेप कर दिया जाएगा और इलाके में जो बदमाश हैं उनको चिन्हित करके उन्हें जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया जाएगा। बढ़ते आगे रुख करते हैं अगली बड़ी खबर। खबर प्रतापगढ़ से है, जहां मखनी मोड़ के पास बाइक सवार बदमाशों ने पुरानी रंजिश के चलते युवक को मारी गोली, गंभीर हालत में कराया गया प्रतापगढ़ से जिला मेडिकल कॉलेज के लिए रेफर। यह मामला नगर कोतवाली इलाके के महगनी गांव का है, जहां शुक्रवार की शाम पुरानी रंजिश के चलते दबंगों ने बृजदेव मिश्रा पुत्र देवनारायण को गोली मार दी। गोली लगने से आसपास के इलाके में हड़कंप मच गया। वहीं स्थानीय लोगों की मदद से घायल अवस्था में युवक को प्रतापगढ़ के जिला मेडिकल कॉलेज लाया गया, जहां से हालत गंभीर देखते हुए डॉक्टरों ने प्रयागराज के लिए रेफर कर दिया। पुलिस के आला अधिकारी ने बताया कि बृजदेव मिश्रा के सीने में दाएं तरफ गोली फंसी होने की वजह से उसकी हालत गंभीर है और उसे मेडिकल कॉलेज के लिए रेफर किया गया है। घटना की जानकारी होने के बाद पुलिस के आला अधिकारी भी घटनास्थल पर पहुंचे, जहां पूरे मामले की छानबीन में जुट गए हैं। युवक की हालत बेहद गंभीर बताई जा रही है, जिसे लेकर पुलिस प्रशासन चौकन्ना है और ऐसे बदमाशों को चिन्हित कर रहा है जो इस घटनाक्रम में शामिल हैं।